हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। Kalakshetra Foundation के अंतर्गत बहुत सारे स्कूल चल रहे हैं। Ministry of culture government of India की तरफ से जो है vacancy आई है शिक्षक भर्ती की। vacancy जिन पोस्ट की निकाली गई है, पीजीटी में Sanskrit, biology, political science, sociology की vacancy है। टीजीटी के अंतर्गत जो है Hindi, maths, science, social science, English teachers की vacancy है। इसके अलावा मॉन्टेसरी टीचर की भी vacancy है, लैब अटेंडेंट की भी vacancy आई हुई है। अलग-अलग पोस्ट में जो है अलग-अलग सैलरी मेंशन की हुई है। बाकी जो है डिटेल में नोटिफिकेशन में चेक करने वाले हैं। एप्लीकेशन फीस भी नहीं लग रही है और परीक्षा भी जो है नहीं होगी, एग्जाम नहीं होगा। तो चलिए देख लेते हैं चयन जो है वो किस तरीके से होगा और कौन-कौन जो है आवेदन कर सकेंगे। पूरे भारत से जो है कहीं से भी जो है आवेदन किए जा सकते हैं। तो सबसे पहले जो है मेन वेबसाइट पर चल के देखेंगे नोटिफिकेशन जो है कहाँ से जारी किया गया है। Kalakshetra Foundation, तो इसके अंतर्गत जो है काफ़ी स्कूल चलाए जा रहे हैं। Ministry of culture government of India की तरफ से जो है ये vacancy है। ठीक है, अभी जो है सबसे पहले जो है सब्जेक्ट और पोस्ट देख लेते हैं, एजुकेशन क्वालिफिकेशन देख लेते हैं। सी टेट या टेट जो है यहाँ पर नहीं मांगा गया है। यहाँ पर जो है फ्रेशर बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि एक्सपीरियंस जो है डिजायरेबल क्वालिफिकेशन में है, तो जिनके पास कोई अनुभव नहीं है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। पीजीटी में जो सब्जेक्ट हैं Sanskrit, biology, accountancy and business studies, political science and sociology, जिसमें मास्टर डिग्री के साथ में बीएड मांगा गया है। नेक्स्ट टीजीटी में English, Tamil, Hindi, maths, science, social science की vacancy है। मैथ्स एंड साइंस में जो है नंबर ऑफ vacancy दो दो है, जिसमें आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए और बीएड होना चाहिए, बस इतना ही कहा गया है। उसके बाद जो है एसजीटी में English, Tamil, Hindi, maths, science, computer science की vacancy है, पीआरटी की ही समझिए, जिसमें डिग्री के साथ में बीएड कहा गया है। नेक्स्ट जो है मॉन्टेसरी टीचर में जो है नंबर ऑफ vacancy दो है, मॉन्टेसरी असिस्टेंट्स में चार vacancy है। एनी डिग्री, आपने किसी भी सब्जेक्ट से जो है डिग्री ली है, ग्रेजुएशन आपने किया है, साथ में आपके पास मॉन्टेसरी डिप्लोमा होना चाहिए। लाइब्रेरी कम लैब अटेंडर की जो vacancy है, तो कोई भी graduate pass candidate typing speed और कंप्यूटर नॉलेज के साथ में अप्लाई कर सकते हैं। अनुभव जो है यहाँ कंपलसरी नहीं है, जिनके पास अनुभव है तो और भी अच्छा रहेगा। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर टीजीटी के लिए कहा गया है कि अगर पोस्ट ग्रेजुएट हैं आप अब सब्जेक्ट में और तीन साल का अनुभव है सीबीएसई स्कूल में पढ़ाने का, तो ऐसे कैंडिडेट जो हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। सैलरी चेक कर लेते हैं। सैलरी जो है पीजीटी में चालीस हज़ार तक जो है यहाँ पर सैलरी रहेगी। टीजीटी में जो है आप देखें ट्वेंटी टू थाउज़ेंड से लेकर थर्टी फाइव थाउज़ेंड तक। एसजीटी में एटीन थाउज़ेंड से thirty thousand thirty thousand. Next Montessori teacher की जो है यहाँ पर आप यहाँ पर लगा सकते हैं ट्वेंटी फोर थाउज़ेंड। मॉन्टेसरी असिस्टेंट में जो है थोड़ी सी कम है, ट्वेंटी वन थाउज़ेंड है। नेक्स्ट लाइब्रेरियन की जो है एटीन थाउज़ेंड से लेकर ट्वेंटी वन थाउज़ेंड सैलरी रहेगी। अब देख लेते हैं vacancy किस स्कूल की है कलाक्षेत्र फाउंडेशन के अंतर्गत। तो Besant Arundale senior secondary school और ये जो है चेन्नई में है, चेन्नई में है ये स्कूल। पोस्ट जो है purely on a contract basis. यहाँ से जो है ये लोग कभी भी जो है रेगुलर यानी परमानेंट vacancy नहीं निकालते हैं, कॉन्ट्रैक्ट बेस पर ही vacancy निकालते हैं। इंटरव्यू के बेस पर सिलेक्शन रहेगा, डेमो क्लास होगी और इंटरव्यू होगा, ठीक है, रिटर्न एग्जाम नहीं होगा। एक साल जो है आप यहाँ काम कर लेते हैं, उसके बाद जो है same procedure next next year भी जो है रहता है, यानी कि फॉर्मेलिटीज होती हैं और उन्हीं टीचर्स को फिर रख लेते हैं। अब कुछ टीचर्स जिनको अच्छी सैलरी के साथ में जो है कहीं और job मिल जाती है तो पोस्ट खाली हो जाती है। एप्लीकेशन में भी डाउनलोड फ्रॉम our website, इसी जो है ये पीडीएफ फाइल है, इसी के नीचे आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्मेट मिलेगा, उसे आप लोगों को डाउनलोड करना है। ये LINK है वेबसाइट का। और आप लोगों को 8 मार्च 2024 यानी आज और कल की date, दो दिन बाकी हैं, इस ईमेल आईडी पर आप लोगों को भेज देना है। एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों को नीचे मिलेगा यहाँ पर। जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं, सी टेट या एस टेट यहाँ पर नहीं कहा गया है, बिना एक्सपीरियंस के आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। रिटर्न एग्जाम भी नहीं होगा, फीस भी नहीं लग रही है। ये जो है आप लोगों को डाउनलोड करना है और उसके बाद जो है 8 मार्च यानी कि कल रात 12 बजे से पहले आप लोग जो है मेल कर देंगे, बस इतना ही करना है, ठीक है, भेजना नहीं है तो बहुत ही जल्दी हो जाएगा। जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं, मेन वेबसाइट का LINK आप लोगों को सेंड कर दिया जाएगा। यहाँ पर आप लोगों को कहाँ से मिलेगा नोटिफिकेशन, एप्लीकेशन फॉर्म, तो यहाँ पर राइट साइड में आप देखेंगे सबसे ऊपर है application are invited for contract teachers at B A S S school, इस पर क्लिक करना है और आपके पास ये नोटिफिकेशन होगा। सबसे नीचे आएंगे आप, एप्लीकेशन फॉर्म होगा और ईमेल आईडी भी जो है यहाँ पर दिया हुआ है, इस पर आप लोगों को भेज देना है।